हेलो फूडीज़, मैं कविता और swad sampann में आज हम बनाएंगे पाँच से सात मिनट के अंदर तैयार होने वाली बच्चों के लंच बॉक्स में देने के लिए GARLIC BREAD की रेसिपी, जो बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाली ही है ही, आपको भी बहुत पसंद आएगी, क्योंकि सुबह टाइम कम होने के कारण मम्माज तो ढूंढती रहती हैं जो पाँच सात मिनट में रेसिपी बन जाए। तो चलिए बनाते हैं पाँच मिनट में बनने वाली GARLIC BREAD की रेसिपी। इसके लिए आपको चाहिए गार्लिक और उसे चॉपर में डालकर आप इस तरीके से चॉप कर लीजिए। आप छोटा-छोटा काट भी सकते हैं और उसे अब आप लीजिए बटर, और बटर सौ ग्राम के करीब हो, जिसमें आपको चार टेबल स्पून लहसुन डालना है और थोड़ा सा डालिए आप उसमें कोरिएंडर बारीक कटा हुआ और हाफ टी स्पून डालिए ऑरिगेनो और उन्हें इस तरीके से मिला लीजिए। अगर आपका बटर थोड़ा टाइट हो, फ्रिज में रखा हुआ, तो हाफ मक्खन को आप थोड़ा माइक्रोवेव कर लीजिए जैसे मैंने करा है, और बाकी को आप वैसे ही मिला लीजिए। उसका एक थिक पेस्ट तैयार कर लीजिए। अब लीजिए ये सैंडविच ब्रेड और उसके एक तरफ आप गार्लिक बटर लगाइए। इस तरीके से चारों ब्रेड पर लगा लेंगे हम। बहुत थोड़ा थोड़ा सा लगाना है क्योंकि चारों तरफ हमें इसके मक्खन लगाना है। अगर आप ज़्यादा मक्खन लगा देंगे तो ब्रेड सारा मक्खन पी जाएगी और वो बहुत खाने में ऑयली ऑयली लगेगा, इसलिए बहुत थोड़ा थोड़ा सा आप बटर लगाइए और फिर उसके ऊपर लगाइए मोज़रेला चीज़। GARLIC BREAD में मोज़रेला चीज़ ही लगाया जाता है, पर अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ ना हो तो आपके पास जो चीज़ हो वो लगाइए, पर इसमें मोज़रेला चीज़ ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए अगर मोज़रेला चीज़ लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। खूब अच्छे से भरकर चीज़ लगाइए और फिर उसके ऊपर हम लगाएंगे वेजीज। आपके पास जो हो या जो आपके बच्चों को पसंद हो वो लगा सकते हैं। मैं इस पर टमाटो, एलेपिनो, कैप्सिकम और कॉर्न्स लगाऊंगी, या अगर आपके पास ना हो तो आप ना लगाइए, सिर्फ चीज़ चीज़ लगाकर भी ये ब्रेड बहुत ही अच्छी लगती है। आपके बच्चे रोज़ रोज़ हफ्ते में तीन बार मांगेंगे आपसे। चलिए अब ये बताइए कि किस किस के बच्चों को क्या क्या डिशेस पसंद है और मुझे आगे किस किस चीज़ की रेसिपी बनानी है। आप मुझे कमेंट्स और जो जो आप बोलेंगे मैं वो वो बनाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। पर इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना पड़ेगा और बेल आइकन तो दबाना बिल्कुल ना भूलिए, जिससे कि मेरी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। और लाइक कीजिए क्योंकि लाइक देखकर ही पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं। बस अब आप इसको, बस अब दूसरी ब्रेड को इसके ऊपर रखिए और ऊपर से भी इस पर गार्लिक बटर लगा दीजिए। ये GARLIC BREAD आपको बिल्कुल पिज़्ज़ा जैसी लगेगी खाने में। बच्चों के साथ ये आपको भी बहुत पसंद आएगी। बस अब आप इसको, अगर आपके पास इस टाइप का टोस्टर हो तो, या किसी भी टाइप का टोस्टर हो, गैस पे सेकने वाला भी टोस्टर होता है, कोई सा भी हो, आप उसमें इसको टोस्ट कर लीजिए। वरना आप, अगर आपके पास ना हो तो आप तवे पे भी इसको इस तरीके से सेक सकते हैं। बटर वाली साइड को हमें नीचे की तरफ रखना है और ऊपर से इसे फिर से बटर लगाना और इस तरीके से इसको ढक दीजिए। ढकने से जो हमने इसके अंदर चीज़ लगाया है ना, वो एकदम मेल्ट हो जाएगा, क्योंकि बिना चीज़ मेल्ट हुए हुए ये ब्रेड बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। अब हमारा टोस्टर वाला ब्रेड सिक गया है और ये तवे वाला हम पलट कर देखते हैं। एकदम देखिए कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसको हम दूसरी तरफ देखते हैं। दूसरी तरफ से भी ये अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब चलिए मैं इसको आपको काट कर दिखाती हूँ। देखिए टोस्टर और तवे वाली ब्रेड में कोई भी आपको फ़र्क नहीं नज़र आएगा। अब आप इसे बनाइए और अपना फीडबैक मुझे दीजिए। Bye bye.